मशहूर व्यंग्यकार Sharad Joshi का एक व्यंग्य लेख है, ये Bangla Film. लड़कियाँ और विशेष रूप से सुंदर लड़कियाँ बीए करें, ये पुरानी और घर घर की समस्या है। इस समस्या पर एक फिल्म भी तान कर खड़ी की जा सकती है, इसका हमें अनुमान न था। मगर बंगालियों की बात ही अलग है। क्या कहने, उस सिनेमा हॉल में जाने क्यों हम अनफिट लग रहे थे। फिल्म की विशेषता थी कि वो बांग्ला में थी और हमारी विशेषता थी कि हम बांग्ला नहीं जानते। रहा कला प्रेमी होने का सवाल, तो कला प्रेमी कोई मोर का पंख नहीं जिसे सिर में खोस लिया जाए। चारों ओर चटर्जी, मुखर्जी और भट्टाचार्य किस्म के लोग बैठे थे, धोती कुर्ता पहने, और उनके सामने बैठे मैं और नरेंद्र दोनों गंवार लग रहे थे। हमें बंगला नहीं आती। जब तक हॉल में अंधेरा नहीं हुआ यही हालत बनी रही। हम चुपचाप सिर झुकाए बैठे रहे। अंधेरा हुआ तो हमारा गंवारपन विलीन हो गया और एक Bangla Film पूरी गरिमा के साथ दिखाई जाने लगी। वो बांग्ला लेखक की बांग्ला कहानी पर बनी बंगाली फिल्म थी, जिसे बंगाल के एक प्रोड्यूसर ने बंगाली अभिनेता और अभिनेत्रियों की मदद से बंगाल में ही बनाया था। कहानी बंगाल के एक छोटे से कस्बे में रहने वाले बंगाली परिवार की थी, यानी उसमें सब कुछ बंगाली था। नरेंद्र जो थोड़ा बहुत संगीत समझता है बता रहा था कि पृष्ठभूमि में जो संगीत बज रहा है वो भी बंगाली है। इतने सब के बावजूद हमने पूरी कोशिश की कि चित्र को समझा जाए और हम बड़ी जल्दी समझ गए कि फिल्म सामान्य प्रेम कथा नहीं है। हीरोइन, आह क्या भरी पूरी हीरोइन थी, इंटर कर चुकी है और उसके बीए करने की समस्या है। पूरा ताना बाना इस छोटी सी समस्या को लेकर बुना गया था। हीरो भी इसी समस्या से ग्रस्त था। हीरोइन से पहली मुलाकात में ही उसने पूछा, तुम्हार बीए होए गए छे? हीरोइन ने इस प्रश्न पर कुछ उड़ता उड़ता सा जवाब दिया, अमर बीए करबार दरकार नहीं। हम समझ गए कि लड़की इंटर कर चुकी है मगर फिलहाल बीए करने के मूड में नहीं है। मगर हीरो चाहता था कि हीरोइन बीए कर ले। वो जब मिलता हीरोइन से एक ही प्रश्न घुमा फिरा कर करता, बीए करबे ना करबे? हीरो शायद उसी वर्ष बीए में बैठ रहा था और चाहता था कि हीरोइन भी साथ ही बीए कर ले, परीक्षा में बैठ जाए। झरने के पास वाले सीन में जिसमें काफी सारे बादल दिखाए गए थे और बड़ा सुरीला बैकग्राउंड म्यूजिक बज रहा था, उसने उस भरी पूरी हीरोइन का हाथ अपने हाथ में लेकर कहा, आमार संगे बीए करबे? हीरोइन लजा गई। हमें लगा वो वास्तव में पढ़ना चाहती है मगर चाहकर भी आगे नहीं पढ़ पा रही है। पिक्चर में एक अदद विलेन भी था जो जमींदार किस्म का शख्स था और हाथ में डंडा रखता था। वो भी चाहता था कि हीरोइन ग्रेजुएट हो जाए। जब हीरोइन अपने घर पर जल प्रदाय की शाश्वत समस्या का हल खोजने कमर में घड़ा दाब झरने की तरफ जाती, विलेन पगडंडी काटकर खड़ा हो जाता और कहता, सुंदरी आमी तोमार संगे बीए करबोई करबो।
हमें आश्चर्य हुआ कि मुछंदर विलेन बीए करने से अभी तक सिर्फ़ इसलिए रुका हुआ है क्योंकि ये हीरोइन सुंदरी के साथ बीए करना चाहता है। इसी नज़ारे के आसपास इंटरवल हो गया और हम समोसों की दिशा में लपके। हमें समझ में नहीं आ रहा था कि कमबख्त हीरोइन बीए क्यों नहीं कर लेती। इतने समय में तो वो बीए छोड़ एमए कर सकती थी और अगर वो बीए नहीं करना चाहती तो ना करे, इसमें खुद इतना परेशान होने या पब्लिक को बोर करने की क्या बात है। और वो हीरो सिर्फ़ इतनी सी बात के लिए उस हीरोइन के पीछे क्यों लगा रहता है? दुनिया में और भी गम है बीए करने के सिवा। यार मुझे तो इस हीरोइन के इंटरमीडिएट होने में भी शक है, नरेंद्र बोला। जिस तरह ये लड़की दिन दिन भर पानी भरती रहती है, कपड़े सुखाती रहती है, खाली बैठी रहती है, मैं नहीं समझता इसने कॉलेज की शक्ल भी कभी देखी है। तुम समझते नहीं नरेंद्र, बंगाल की परिस्थितियाँ हमारे मध्य प्रदेश से बिल्कुल भिन्न हैं। यहाँ पिछले वर्षों में शिक्षा का तेज़ी से विकास हुआ है। गांव-गांव में कॉलेज खुल गए हैं और युवकों तथा युवतियों पर चारों तरफ़ से ये प्रेशर आ रहा है कि वो बीए एमए करें। युवक युवती यह निर्णय नहीं ले पा रहे हैं कि वे बीए करें या ना करें। चारों तरफ़ बेकारी है और असंतोष है। बंगाल की आज जो हालत है हम अच्छी तरह जानते हैं। फ़िल्म इसी पृष्ठभूमि पर तैयार की गई है कि आज किसी युवती के लिए बीए करना ज़रूरी है या नहीं। बंगाल की दृष्टि से ये एक गंभीर समस्या है, मैंने नरेंद्र को समझाया। इंटरवल समाप्त हो चुका था। हम हॉल के अंदर घुस गए और उसी गंभीरता से आगे देखने लगे। समझ में नहीं आ रहा था कि हीरोइन यूनिवर्सिटी की डिग्री लेने के मामले में गंभीर है या नहीं। वो हीरो के सामने मान लेती कि वो बीए करेगी, जो ज़रूरी भी है, मगर जब विलेन उससे कहता तो वो साफ़ मना कर देती। एक बार तो उसने विलेन को कसकर डांट दिया, जेटा आमी भाभी, सेटा आमी करबो, अर्थात मुझे जैसा जंचेगा वैसा मैं करूँगी। विलेन बिचक गया और उसने अपने निश्चित देख लूँगा जाती कहाँ है वाले अंदाज में गर्दन हिलाता, डंडा घुमाता पगडंडी से चला गया। एक दृश्य में विलेन ने गाँव के कतिपय स्नेही मित्र टाइप के गुंडों को एकत्र किया और शराब पिलाकर यह शैक्षणिक समस्या सामने रखी थी कि हीरोइन बीए करने को तैयार नहीं, बोलो क्या करें। गुंडों को आश्चर्य हुआ कि विलेन के इतने आग्रह के बावजूद वो लड़की बीए करने से इनकार करती है। उन्होंने शराब पी और प्रश्न की गंभीरता को समझा। बाद में उन्होंने लपलपाते छुरे और फरसे चमकाकर ये कसम खाई कि उनके होते ये संभव नहीं होगा कि हीरोइन बीए ना करे। उन्होंने विलेन को वचन दिया और पैर पटकते हुए चले गए। एक और दृश्य में हीरोइन की सहेली ने हीरोइन को इसी विषय में समझाते हुए कहा कि तुम बीए क्यों नहीं कर लेती। हीरोइन ने कुछ कहा जिसका अर्थ शायद था कि ठीक है, मैं कर लूँगी। मेरे ख्याल से इसके बाद फ़िल्म समाप्त हो जानी चाहिए थी। आखिरी सीन में लड़की को बीए की कक्षा में बैठा दिखाकर द एंड किया जा सकता था, मगर ऐसा हुआ नहीं। विलेन के स्नेही मित्रों ने हीरो को डंडे से पीटा। जवाब में हीरो ने भी हाथ दिखाए। शैक्षणिक प्रश्न का अंततः इस स्तर पर निपटारा होगा इसकी उम्मीद नहीं थी।
हीरोइन ने हीरो की बाह पर पट्टी बांधी और कड़े शब्दों में अपने बाप से बीए करने का ऐलान करते हुए कहा, आमा के बीए कौरते केउ थामाते पारबे ना। और सच भी है, इस स्वतंत्र भारत में अगर कोई बीए का अध्ययन करना चाहे तो उसे कौन थाम सकता है? चित्र के अंत में हीरो हीरोइन का हाथ पकड़ पब्लिक और कैमरामैन की तरफ़ पीठ किए एक ओर चला गया। शायद कॉलेज उसी ओर रहा होगा। बाहर आकर नरेंद्र ने कहा, मेरे ख्याल से मूलतः यह फ़िल्म दो प्राइवेट कॉलेजों की लड़ाई पर बनी है। एक कॉलेज से हीरो संबद्ध है और दूसरे से विलेन। प्रतियोगिता इस बात की है कि वो सुंदरी कहाँ से बीए करेगी। वो विलेन के कॉलेज से बीए करना नहीं चाहती क्योंकि वहाँ गुंडागर्दी ज़्यादा है, इसलिए वो अस्वीकार कर देती है। हीरो का विद्यापीठ शायद बेहतर है। बंगाल वाले भी कमाल कर रहे हैं। कितनी नई थीम उठाकर फ़िल्में बना रहे हैं, मैंने कहा। पान की दुकान पर भट्टाचार्य बाबू मिल गए। क्यों जोशी साहब, इधर कैसा आया? फ़िल्म देखने आया था दादा, बंगाली फ़िल्म। अरे, तुमको बंगाली समझता? समझता तो नहीं दादा, फिर भी हमने सोचा अच्छा फ़िल्म है, देखना चाहिए। अच्छा है अच्छा है। एंड समझ नहीं आया दादा। क्या नहीं समझा? हीरोइन ने ग्रेजुएशन कर लिया कि नहीं दादा? कैसा ग्रेजुएशन? भट्टाचार्य आश्चर्य से बोले। हीरोइन कहती थी ना कि मैं बीए करूँगी, मुझे कोई रोक नहीं सकता। भट्टाचार्य हो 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 करके हंसे और बोले, खूब समझा तुम लोग। अरे बीए मतलब बैचलर ऑफ़ आर्ट्स नहीं, बीए यानी ब्याह, शादी, मैरिज। और वो फिर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे।